Hello friends, welcome to the desk. Today I am going to explain you about the story The Fox and the Goat. Fox यानी लोमड़ी होता है, गॉट यानी बकरी। So let's start. Once एक बार अ फॉक्स एक लोमड़ी वॉज रोमिंग रोमिंग यानी घूमना होता है। मैंने पिछले एक दो वीडियोस में आपको इसका मीनिंग बताया हुआ है। सो I hope आपको अच्छे से याद होगा। सो रोमिंग मतलब घूमना होता है। इन सर्च ऑफ फूड खाने की तलाश में, नियर अ विलेज एक गांव के पास में। एक बार एक लोमड़ी खाने की तलाश में एक गांव के पास घूम रहा था। It was going to be nightfall. It was going to be मतलब होने वाला था, नाइटफॉल शाम होने वाला था। अनलकीली दुर्भाग्य से the fox लोमड़ी fell into an old well. Fell मतलब गिरना होता है, वह गिर गया लोमड़ी, अन ओल्ड वेल पुराने कुएं में गिर गया। ही ट्राइड उसने कोशिश की, ट्राइड मतलब कोशिश करना होता है। His best उसने अपनी पूरी कोशिश की, टू कम आउट बाहर निकलने के लिए, बट लेकिन the well was fairly deep. Fairly deep यानी काफ़ी गहरा था, कुआं जो था वो बहुत ही काफ़ी गहरा था। सो, इसीलिए he could not come out वह बाहर नहीं आ सका। कम आउट मतलब बाहर आना होता है। The fox stopped trying, stopped मतलब, मतलब रोकना होता है, ट्राइंग मतलब कोशिश करना, एनी मोर मतलब उसके बाद उसने कोशिश करना बंद कर दिया। एंड डिसाइडेड, डिसाइडेड मतलब तय करना होता है। मैंने ये वर्ड भी आपको पिछले एक दो वीडियोस में बताया हुआ है। डिसाइडेड मतलब उसने तय किया, to wait for the day to break उसने उस, वह दिन बिताने का सोचा, तय किया उसने। ही होप्ड उसने अपनी आशा जताई, दैट यहाँ पर होप मतलब आशा होता है, आशा जताई, दैट की सम एनिमल वुड कम कोई प्राणी आएगा, that way उस रास्ते से, टू हेल्प हिम उसकी मदद करेगा, उसकी मदद करने के लिए, get out of the well कुएं से बाहर निकलने के लिए उसकी मदद करेगा। उसने आशा जताई कि कोई एनिमल, एनिमल मतलब कोई प्राणी आएगा उस रास्ते से, उसको कुएं से बाहर निकालने के लिए, उसकी मदद करने के लिए आएगा। नेक्स्ट मॉर्निंग दूसरी सुबह, a goat passed by the well एक बकरी उस कुएं से, कुएं के पास से गुजरी। She chanced to peep into the well.
शी चांस्ड मतलब संयोग, चांस्ड उसने संयोग से, हाँ संयोग से उसकी झलक कुएँ में जाती है, कुएँ में गई। And saw the fox therein, और उसके अंदर उसने क्या देखा, लोमड़ी को देखा। यहाँ पर देखना मतलब सॉ मतलब उसने देखा। She chanced to peep, peep into the well मतलब संयोग से उसने कुएँ के अंदर देखा, उसकी झलक कुएँ के अंदर गई। And saw the fox therein, और उसके अंदर उसने लोमड़ी को देखा। What are you doing there Mister fox asked the goat. Asked मतलब पूछना होता है। यहाँ पर बकरी लोमड़ी से पूछती है, बक-, बकरी ने लोमड़ी से पूछा कि तुम क्या कर रहे हो वहाँ पर श्रीमान लोमड़ी। I came down, मैं नीचे आया हूँ। आई मैं नीचे आया, यहाँ पर लोमड़ी बोल रहा है मैं नीचे आया to drink the sweet cool water, पीने के लिए, मीठा ठंडा पानी पीने के लिए आया। ऑफ the well, मैं हम्म, कुएँ का मीठा ठंडा पानी पीने के लिए नीचे आया। रिप्लाइड द फॉक्स, लोमड़ी ने ऐसा जवाब दिया, बकरी को जवाब दिया। You may also come down, तुम भी नीचे आ सकते हो। एंड इंजॉय it, enjoy मतलब इसका आनंद लेना होता है, इंजॉय का मतलब आनंद लेना होता है, और तुम भी इसका आनंद ले सकते हो। But how shall we get out of the well, but लेकिन, how shall we हम get out of the well, get out of the well मतलब हम कुएँ से बाहर कैसे निकलेंगे, बकरी ने कहा लोमड़ी से। Asked the unsuspecting goat, unsuspecting मतलब बेखबर बकरी, बेखबर बकरी ने पूछा लोमड़ी से कि, कि लेकिन कैसे हम बाहर कैसे निकलेंगे।
It is.
सो वेरी इजी, यह बहुत ही आसान है। इजी मतलब आसान होता है। I will help you to get out, I will help मैं तुम्हारी मदद करूँगा, हेल्प मतलब मदद करना होता है। यू टू गेट आउट बाहर निकलने के लिए मैं तुम्हारी मदद करूँगा, लोमड़ी ने कहा बकरी से। डोंट वरी चिंता मत करो, डोंट वरी एट ऑल तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो। अश्योर्ड द फॉक्स, लोमड़ी ने आश्वासन दिया, अश्योर्ड मतलब आश्वासन देना होता है। Taken in by the words of the cunning fox, cunning का मतलब होता है चालाक, चालाक लोमड़ी।
चालाक लोमड़ी की बातों में आकर the goat jumped into the well. Jumped मतलब कूदना होता है। बकरी कुएं में कूद गई, कुएं की तरफ कूद गई। When she had enjoyed the cool water, enjoyed मतलब आनंद लेना होता है। व्हेन जब, she had enjoyed जब उसने ठंडे पानी का आनंद ले लिया, she said to the fox, उसने लोमड़ी से कहा, किसने कहा? बकरी ने लोमड़ी से कहा, let's now get out of the well. Let's now चलो अभी, get out of the well कुएं से बाहर निकलते हैं। श्योर जरूर, stand on your hind feet, hind feet, stand on your hind feet अपने पैरों पर खड़े हो जाओ। Against the wall of the well कुएं के दीवार की तरफ अपने पैरों से खड़े हो जाओ। I shall climb up your back, मैं तुम्हारे पीठ पर चढ़ूंगा। क्लाइंब मतलब क्लाइंब अप मतलब चढ़ना होता है। मैं तुम्हारे पीठ पर चढ़ूंगा एंड गेट आउट और बाहर निकलूंगा। देन तब I shall pull you out as well. Pull मतलब खींचना होता है। देन तब I shall pull you out as well और साथ ही साथ तुम्हें भी मैं ऊपर खींचूंगा। लोमड़ी कहता है बकरी से। Said the fox cunningly, cunningly मतलब चालाकी से कहता है फॉक्स। लोमड़ी जो है वो बकरी से चालाकी से कहता है कि तब मैं तुम्हें, तुम्हें भी साथ साथ ऊपर खींचूंगा। The goat could not see through the trick of the cunning fox. The the goat could not see, बकरी नहीं देख सकी, through the trick of the cunning fox, चालाक लोमड़ी की चाल को नहीं समझ सकी। She stood on her hind feet, वह अपने पैरों पर खड़ी हो गई। अगेंस्ट द वॉल, दीवार की तरफ खड़ी हो गई। द फॉक्स क्लाइम्ड अप, लोमड़ी चढ़ा, हर बैक उसके पीठ पर चढ़ा, and jumped out of the well और कुएं से बाहर कूद गया। The cunning fox took to his heels, leaving the goat in the well to her fate, मतलब उस फेट मतलब उसके हाल पर छोड़ना बोलते हैं। द कनिंग फॉक्स चालाक लोमड़ी, टुक टू हिज हिल्स वह कुएं से बाहर निकल गई। लिविंग द गॉट बकरी को अकेला छोड़ के, बकरी को उसके हाल पर छोड़ के वह चालाक लोमड़ी जो है वह कुएं से बाहर निकल गई। नाउ अभी द गॉट रिपेंटेड, रिपेंटेड मतलब पछताना होता है, ऑन हर फॉली, फॉली मतलब मूर्खता। अभी बकरी अपनी मूर्खता पर पछताई।
अंत में बकरी जो है वह अपनी मूर्खता पर पछताई। So moral of the story है never trust a cunning fellow. कभी भी चालाक व्यक्ति पे हमें विश्वास नहीं करना चाहिए, कभी भी नहीं करना चाहिए। सो, इस स्टोरी से हमें यही सीख मिलती है कि हमें जो हमारी रियल लाइफ में भी हमें ऐसे लोगों से बचना चाहिए, चालाक लोगों से बच के रहना चाहिए और उन उनके ऊपर कभी भी ट्रस्ट नहीं करना चाहिए, विश्वास नहीं करना चाहिए। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ऐसी स्टोरीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.